हेलो दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोग class-12th के NCERT के 3.1 आव्यूह पढ़ रहे थे, उसमें से हम लोगों ने 6 नंबर क्वेश्चन के फर्स्ट और सेकंड कर लिए थे। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसी का थर्ड पॉइंट, थर्ड क्वेश्चन। तो हम लोग देखते हैं, हम लोगों ने पढ़ लिया था कि क्वेश्चन दिया गया है x plus y plus z equal upon, फिर नीचे दे रहा है x plus y plus z, ये दे रहा है एक्स प्लस जेड, ये दे रहा है वाई प्लस जेड, ये बराबर दे रहा है नाइन फाइव सेवन। इसकी हमने तुलना की, जब तुलना करते हैं तो देखते हैं x plus y plus z बराबर दे रहा है नाइन के, एक्स प्लस जेड बराबर दे रहा है फाइव के, वाई प्लस जेड बराबर दे रहा है सेवन के, ये तीनों दे रहे हैं। अब इसे हमें, हमें क्या करना है कि इन तीनों से एक्स वाई जेड का मान निकालना है तीनों समीकरण से। तो हम लोग देखते हैं कि अगर इस समीकरण एक में एक्स प्लस जेड घटा दिया जाए तो एक्स हट जाएगा, जेड हट जाएगा, केवल वाई बचेगा और वाई का मान आ जाएगा। तो बस वही करेंगे कि समीकरण एक से एक में समीकरण दो को घटाने पर, जब इस समीकरण को घटाएंगे तो देखेंगे x plus y plus z में हमने घटाया x plus Z को, तो ये हो जाएगा माइनस का x माइनस जेड, और इस तरफ आर एच एस में घटाएंगे नाइन में फाइव को तो नाइन माइनस फाइव, ये x से x cancel हो गया, z से z cut गया और y बराबर आ गया नौ में पाँच जाएंगे आएगा चार, तो ये आ गया y बराबर चार के। इसके बाद क्या करेंगे, y का मान पता चल गया, अगर y का मान समीकरण तीन में रख दें तो किसका मान आ जाएगा, z का मान आ जाएगा। Y का मान समीकरण तीन में रखने पर, तीन में जब रखेंगे समीकरण तीन में, तो हम लोग देखते हैं कि y की जगह रखेंगे चार, तो ये हो जाएगा four plus z equal seven, तो z equal आएगा सेवन माइनस फोर, तो z equal आ जाएगा थ्री के। अब यदि हम z का मान समीकरण दो में रख दें तो x का मान आ जाएगा, तो z का मान समीकरण दो में रखने पर, तो जब समीकरण दो में रखते हैं z का मान तो देखते हैं यहाँ पे रखेंगे तो x plus z की जगह रखेंगे तीन बराबर पाँच के, तो x बराबर पाँच माइनस तीन, तो x बराबर आएगा पाँच में तीन जाएंगे बचेगा दो, तो x का जो मान आया वो आ जाएगा हमारा दो। इस प्रकार हमारा x y z के तीनों के आंसर आ गए और हमारा क्वेश्चन कौन सा, क्वेश्चन सिक्स खत्म हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं क्या ये क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा दे रहा है, आपको स्क्रीन में नीचे शो कर रहा होगा।
सेवन नंबर क्वेश्चन दे रहा है, कह रहा है A minus B, A minus B two A plus C और दे रहा है two A minus B three C plus D, two A minus B three C plus D और इक्वल में जो दे रहा है वो दे रहा है minus one five zero thirteen, minus one five zero thirteen. इससे कह रहा है ए बी सी डी के मान ज्ञात कीजिए। तो देखो इसकी तुलना करेंगे, दोनों पक्षों की तुलना करेंगे, दोनों पक्षों की तुलना करने पर जब दोनों पक्षों की तुलना करेंगे तो तुलना करने के बाद देखते हैं हम लोग कि ए माइनस बी बराबर जो है वो दे रहा है माइनस वन के, टू ए माइनस बी बराबर जो दे रहा है वो दे रहा है जीरो के। इससे अगर हम लोग मान निकालें टू ए बराबर तो आएगा बी के, ये समीकरण एक ले लिया तो ए बराबर जो आएगा वो आएगा या बी का मान, ये हमने बी बराबर निकाला टू ए, तो बी का मान समीकरण एक में रख देंगे, एक में रखने पर जब समीकरण एक में रखते हैं बी का मान, बी की जगह रखेंगे टू ए, तो ए माइनस का ये हो जाएगा टू ए और बराबर दे रहा है minus one, minus two A में ए जाएगा, माइनस ए बचेगा माइनस वन के, वन से वन कैंसिल हो गया, ए बराबर आया वन के, ए का मान आ गया, ए का मान इतना आया। अतः जब बी बराबर हम लोग निकालेंगे तो यहाँ पे रखेंगे वन तो हो जाएगा टू इंटू वन आ जाएगा टू, ये आ गया बी का मान। अब देखेंगे यहाँ से कि टू ए प्लस सी बराबर जो दे रहा है वो दे रहा है फाइव के, टू ए प्लस सी बराबर दे रहा है फाइव के और ए बराबर आया है वन के, तो यहाँ पे रखेंगे वन, तो two into one plus C बराबर फाइव के, तो सी ये आ जाएगा टू प्लस सी बराबर फाइव, तो सी बराबर आएगा फाइव माइनस टू, तो सी बराबर आ गया तीन के, थ्री के आ गया। इससे अगर थ्री सी प्लस डी बराबर निकालेंगे, थ्री सी प्लस डी बराबर जो आएगा वो आएगा तेरह के, तो थ्री इंटू सी की जगह दे रहा है तीन प्लस डी बराबर तेरह, तो तीन त्रिक नौ होगा, उस तरफ जाएगा तो आ जाएगा तेरह माइनस नौ, तो डी बराबर आएगा तेरह में नौ जाएंगे बचेगा चार, तो ये आ गया चार। तो इस प्रकार क्वेश्चन सेवन कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। जिसको भी समझ में नहीं आया है, एक बार में क्वेश्चन ना आए तो वो रिवर्स करके वीडियो को देख सकते हैं और दोबारा देखेंगे तो ज़रूरी समझ में आ जाएगा। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। आठ नंबर में बढ़ते हैं। आठ नंबर में दे रहा है कि A equal A I J M into N. पता है कि एम जो होती है पंक्तियों की संख्या होती है, एन जो होता है वो स्तंभों की संख्या होती है। ये कह रहा है यह एक वर्ग आव्यूह है। नीचे आपको क्वेश्चन शो हो रहा होगा, दिख रहा होगा। कह रहा है कि क्या है, वर्ग आव्यूह है। और वर्ग आव्यूह जो होते हैं, वर्ग आव्यूह वो आव्यूह होते हैं जिनमें स्तंभों और पंक्तियों की संख्या दोनों क्या होती है, इक्वल होती है। तो कह रहा है इतने वर्ग आव्यूह है, अतः हमें पता है कि वर्ग आव्यूह में जो पंक्तियों की संख्या होती है वो स्तंभों की संख्या के बराबर होती है, तो हमारा ये सही हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही है? हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। नाइन नंबर देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है एक्स और वाई के प्रदत्त किन मानों के लिए आव्यूहों के निम्नलिखित युग्म समान होंगे। एक्स वाई के मान निकालने हैं तो दे रहा है पहला थ्री एक्स, क्वेश्चन दे रहा है three x plus seven five और दे रहा है y plus one two minus three x और ये दे रहा है इक्वल में zero y minus two eight four, zero y minus two eight four. इसमें जब सॉल्व करेंगे तो दोनों पक्षों की तुलना करेंगे। जब तुलना करेंगे तो तुलना करने पर हमें क्या मिलता है, तुलना करने पर देखेंगे कि थ्री एक्स प्लस सेवन की जगह पे क्या दे रहा है, इस तरफ जीरो दे रहा है। Three x plus seven equal हो गया जीरो के, थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस सेवन के, एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस सेवन अपॉन थ्री के। ये एक्स का मान आ गया। वाई का मान निकालेंगे तो ये वाई प्लस वन बराबर दे रहा है एट के, वाई प्लस वन बराबर एट के, तो ये वन उस तरफ जाएगा घट जाएगा तो एट माइनस वन हो जाएगा, तो वाई बराबर आ जाएगा कितने के, सेवन के। तो हमारा ऑप्शन, अगर हम लोग क्या करें, यहाँ से y का मान निकालें तो यहाँ से y का मान, x का मान अगर हम लोग यहाँ से निकाल लें तो यहाँ से देखते क्या हैं, यहाँ से तुलना करेंगे तो आएगा two minus three x equal eight के, minus three x equal eight minus two के, माइनस थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा कितने के, सिक्स के, तो एक्स इक्वल आएगा माइनस के तीन दूनी छः, तो माइनस के दो आएगा। एक्स के चूंकि भिन्न भिन्न मान आ रहे हैं, अतः क्या है कि ये दोनों समान नहीं हो सकते, इसलिए ये संभव नहीं है। टेन नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन देखेंगे जो इस एक्सरसाइज का अंतिम क्वेश्चन है। Question number ten, ten number question की ओर बढ़ते हैं। कह रहा है थ्री इंटू थ्री कोटि के ऐसे अवयवों की कुल कितनी संख्या संख्या होगी जिनके प्रत्येक प्रविष्ट जीरो या एक है। तो देखेंगे थ्री इंटू थ्री क्रम का अवयव है, मतलब टोटल जो इसमें अवयव होंगे इतने क्रम के अवयव में कुल अवयव, कुल अवयव जो होंगे वो कह रहा है कितने होंगे, नौ होंगे। हमें पता है कि जब क्रम दिया होता है तो क्रम का मल्टीपल करके क्या निकाल लेते हैं, अवयव निकाल लेते हैं। ये होती है पंक्तियों की संख्या, ये होती है स्तंभों की संख्या, और स्तंभों की संख्या में पंक्तियों की संख्या को मल्टीपल कर देते हैं तो क्या आता है, अवयव आ जाते हैं। तो अवयव जो आ गए हमारे वो आ गए नाइन।
अब कह रहा है प्रत्येक अवयव को दो विधियों द्वारा लिखा जा सकता है। कितनी विधियों द्वारा? दो विधियों द्वारा, दो जीरो और एक के द्वारा। अब जीरो और एक से लिखा जा सकता है प्रत्येक अवयव को, मतलब दो लिखा जा सकता है पहले वाले अवयव को भी, दूसरे को भी दो लिखा जा सकता है। ऐसे कितने तक लिखा जा सकता है? नाइन टर्म तक, नौ पदों तक। तो जब नौ पदों तक इसको लिखा जाता है, जा सकता है, और हमें पता है कि जब एक घात दो घात तो टोटल कितनी घातें हो गई? नौ घात। नौ बार जब दो का आपस में मल्टीपल कराएंगे तो कितना आएगा? टू की पावर नौ, और टू की पावर नौ का मतलब होता है पाँच सौ बारह। तो हम लोग चेक कर लेंगे हमारा आंसर कौन सा सही है। तुम्हारा ऑप्शन जो है डी नंबर is correct. तो इस प्रकार हमारी कौन सी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई? 3.1 कंप्लीट हो गई। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे 3.2 को। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर।